Hello friends, welcome to this video class. Friends, इस वीडियो क्लास में मैं डिस्कस करूंगा SSC CHSL 2017 का एक क्वेश्चन पेपर, इंग्लिश सेक्शन का ये पेपर है और इसमें मैंने 25 क्वेश्चंस लिए हैं। सेकेंड फेब 2017 को ये पेपर हुआ था और ये paper CGL, CPO, steno, CHSL, MTS इन सभी एग्जाम्स के लिए हाईली इंपॉर्टेंट रहेगा। तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को, ये रियल क्वेश्चंस हैं। देखिए यहाँ पर एक फिलर का ये क्वेश्चन है, ठीक है। अब फिलर के क्वेश्चंस में एग्जामिनर आपका कॉन्टेक्स्ट की नॉलेज ये चेक करना चाहता है, ठीक है। फिलर, फिलर्स के क्वेश्चन इस तरीके से दिए जाते हैं कि उसमें आपकी वोकेबलरी की नॉलेज प्लस कॉन्टेक्स्ट की नॉलेज, कॉन्टेक्स्ट में किसी वर्ड को कैसे यूज़ करना है, ये दोनों ही चीज़ें एग्जामिनर यूज़ करता है। अब यहाँ पर देखते हैं पीयूष वंडर्ड। देखिए वंडर्ड का मतलब क्या होता है कि बिना किसी एम के घूमना, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए through life with no clear idea of where he was heading. अब यहाँ पर एक कीवर्ड दिया है, इस तरह के कीवर्ड्स एग्जामिनर देता है कि थोड़ा सा थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट उसमें कॉम्प्लिकेटेड बनाने की कोशिश की जाती है। हेडिंग का मतलब है किसी डायरेक्शन में जाना, ठीक है। लेकिन यहाँ पर दो कीवर्ड हैं, एक तो वंडर्ड है और एक आगे यहाँ पर लिखा हुआ है विद नो क्लियर आइडिया। तो इसका मतलब ये है कि नीचे जो ऑप्शंस दिए हैं इसमें से यहाँ पर केवल एमलेसली वर्ड ही आ सकता है, ठीक है, एमलेसली। तो इसका सही आंसर होगा एमलेसली। मैडली का मतलब पागलों की तरह, एक्साइटेडली मतलब बहुत उत्साह के साथ, और क्रेजीली का मतलब ये पागलों की तरह होता है। तो एमलेसली यहाँ पर आपका अप्रोप्रिएट वर्ड होगा। ये है सेकंड क्वेश्चन। यहाँ पर देखिए the chess player moved his piece to and to a more position securing the win. मतलब चेस प्लेयर ने वहां पर जीत दर्ज की, लेकिन जीत दर्ज करने के लिए उसने अपने पीस को, अपने प्यादे को किस पोजीशन पर रखा? उसने अपने प्यादे को ऐसी पोजीशन पर रखा जिससे उसको एडवांटेज मिले, जिससे उसका जो कंपटीटर है वो हार जाए, ठीक है। तो इसमें एडवांटेजियस ये जो ऑप्शन है ये इसमें सही होगा। अब देखिए यहां पर ये थर्ड ऑप्शन ही क्यों आ रहा है, यहां पर प्रॉफिटेबल भी तो हो सकता है। देखिए यहीं पर आपकी कॉन्टेक्स्ट की नॉलेज चेक होती है। प्रॉफिटेबल जो है ये बिजनेस सेंस में यूज होता है, ठीक है, गेम्स में ये इसको हम यूज नहीं करते। और ऑस्पिशियस ये थोड़ा सा रिलीजियस वर्ड है जिसका मतलब होता है शुभ या मंगल, ठीक है, मंगलकारी जैसे हम हिंदी में बोलते हैं। तो ऑस्पिशियस ये थोड़ा सा रिलीजियस वर्ड है, ये बिजनेस से रिलेटेड वर्ड है। एडवांटेजियस सही वर्ड होगा। वर्थ वाइल एक अलग अलग सेंस में यूज होता है। वर्थ वाइल का मतलब कि इस काम को करना आ, सही रहेगा, वर्थ वाइल रहेगा, ठीक है, इसकी एक वर्थ है।
तो इस तरीके से एग्जामिनर आपकी कॉन्टेक्स्ट की नॉलेज को SSC एग्जाम्स में चेक करता है। यहाँ पर थर्ड आपका सही आंसर आपका होगा, ऐसे आपको समझना है। अब देखिए ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट का एक क्वेश्चन है और यहाँ पर देखिए would it be impolite to be asked why they are leaving. मतलब इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि क्या ये पूछना कि वो वो कहाँ जा रहे हैं या क्यों जा रहे हैं इम्पोलाइट होगा, सही नहीं होगा। तो यहाँ पर would it be impolite to ask हम बोलेंगे, टू बी आस्क नहीं। टू बी आस्क का मतलब तो ये हो जाएगा कि जो व्यक्ति ये क्वेश्चन पूछ पूछना चाहता है उससे ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। सपोज ए बी से बोल रहा है, ठीक है, ए बी से बोल रहा है कि क्या ये क्या ये पूछना या क्या ये उनसे कहना इम्पोलाइट होगा कि वो लोग क्यों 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 यहां से जा रहे हैं। तो ए बी से बोल रहा है, इसलिए इसमें एक्टिव वॉइस का हम यूज करेंगे। यदि हम इसको टू बी आस्क्ड की तरह यूज करते हैं तो फिर तो ये पैसिव वॉइस हो जाएगा, फिर उसका मतलब ये होगा कि बी ए से पूछ रहा है, जबकि कॉन्टेक्स्ट बोल रहा है कि ए बी से पूछ रहा है, ठीक है। तो इसमें सही आंसर होगा आपका टू आस्क, टू आस्क इसमें सही आंसर आपका होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। The workers are bent on getting a full month pay as bonus. मतलब वर्कर्स ने ये दृढ़ निश्चय कर लिया है और वर्कर्स ने ये दृढ़ निश्चय कर लिया है कि उनको फुल मंथ का पे मिलना चाहिए बोनस की तरह। तो देखिए बेंट ऑन का मतलब होता है दृढ़ निश्चय कर लेना, ठान लेना। तो बेंट ऑन भी हम बोल सकते हैं, बेंट अपॉन भी बोल सकते हैं। बेंट के साथ ये दोनों ही प्रपोजिशन करेक्ट माने जाते हैं। तो इसमें चूंकि बेंट ऑन दिया है, यहां पर अपॉन दिया है, तो अपॉन की जरूरत नहीं है। बेंट ऑन और अपॉन दोनों ही सही है, इसलिए यहां पर सही आंसर होगा आपका नो इंप्रूवमेंट, ठीक है। अब देखिए यहां पर आपसे सिनोनिम पूछा है माइस्ट्रो का। माइस्ट्रो देखिए जैसे क्रिकेट में सचिन तेंदुलकर जो है उसके लिए हम बैटिंग माइस्ट्रो वर्ड का यूज करते हैं। माइस्ट्रो का मतलब होता है जो अपने अपने खेल में, अपने काम में पूरी तरीके से एक्सपर्ट है। लेकिन माइस्ट्रो जो वर्ड है ये म्यूजिक में भी यूज होता है। जो कंडक्टर होते हैं, जो जो परफॉर्म परफॉर्मेंस को कराते हैं, उसको भी हम माइस्ट्रो बोलते हैं। तो यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए हैं इसमें एक्सपर्ट ऑप्शन तो नहीं दिया है, तो इसलिए कंडक्टर ही इसमें आपका सही आंसर होगा, ठीक है। नियोफाइट का मतलब होता है नौसिखिया, इसका मतलब भी जो नया नया काम स्टार्ट कर रहा है कैचूमन। और सोफोमोर का मतलब ये सेकंड पोजीशन को बताता है, किसी भी चीज में, किसी भी सीरीज में जो सेकंड नंबर होता है दैट इज कॉल्ड सोफोमोर, ठीक है। तो यहाँ पर कंडक्टर इसका सही आंसर आपका होगा। सिनोनिम ऑफ ट्रोल, देखिए इस वर्ड को आपने इंटरनेट पर देखा होगा। इंटरनेट पर किसी व्यक्ति को जब हम अपसेट कर देते हैं या वो अपसेट हो जाता है तो उसको हम बोलते हैं ट्रोल करना।
तो इसमें उससे रिलेटेड कोई वर्ड नहीं दिया है, इसका मतलब ये है कि इसको इसको यहाँ पर नाउन की तरह यूज किया जा रहा है। तो नाउन की तरह जब इसको यूज करते हैं तो इसका मतलब होता है जैसे कहानियों में या किस्सों में या किताबों में एक छोटा सा राक्षस होता है, या वो जो आकृति होती है राक्षस की उसको हम बोलते हैं ट्रोल। तो इसके लिए हम जीनोम इसका सिनोनिम यहाँ पर होगा, ठीक है। स्प्रूस का मतलब एकदम साफ होता है, सॉप का मतलब एलिगेंट एंड डिसेंट होता है, डेपर का मतलब भी नीट एंड क्लीन होता है, डेपर, ठीक है। टू ह्यू, इसका आपको बताना है एंटोनिम। टू ह्यू, ये CHSL के रियल क्वेश्चंस मैं आपको करवा रहा हूं। टू ह्यू का मतलब होता है किसी चीज को कतरना या काटना। तो प्रून तो इसका सिनोनिम होगा, चॉप भी इसका सिनोनिम होगा, क्लीप का मतलब स्प्लिट कर देना, ठीक है। और यहां पर देखिए एक वर्ड दिया है एग्लूटिनेट, ये ग्लू से बना है, ग्लू। ग्लू का मतलब क्या होता है? गोंद, जिससे हम किसी चीज को चिपकाते हैं। एग्लूटिनेट, ठीक है, एग्लूटिनेट मतलब चिपकाना और ह्यू का मतलब काटना या चॉप करना। तो एग्लूटिनेट यहां पर सही आंसर इसका होगा। आगे हम दे, देखते हैं फ्ले। काफी कठिन वर्ड्स हैं ये, कोई सिंपल वर्ड्स नहीं है। फ्ले का मतलब होता है आ, जैसे एक्चुअली किसी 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 व्यक्ति को या किसी जानवर को इतना इतना तेजी से मारना, बीट करना कि उसकी उसकी जो खाल या स्किन होती है वो बाहर आ जाए, उसको उस सेंस में हम फ्ले को यूज करते हैं। स्कैल्प, पील, पील का मतलब जैसे किसी आ, कोई वो होता है, कोई फल या सब्जी होती है उसको हम पील करते हैं, ठीक है, उसको हम छीलते हैं। तो यहाँ पर स्कैल्प और पील तो इसके सिनोनिम हो जाएंगे। एक्सकॉरिएट क्रिटिसाइज होता है। सीद, सीद का मतलब कवर करना होता है, प्रोटेक्ट करना या कवर करना, तो सीद यहाँ पर इसका एंटोनिम होगा। तो ये CHSL 2017 का एक पेपर है, रियल क्वेश्चंस हैं और सेम ऐसे ही आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं नेक्स्ट फोर्थ कमिंग SSC एग्जाम्स में। यहाँ पर ये एक एक्टिव पैसिव वॉइस का क्वेश्चन है, दे विल एडवाइज मी, ठीक है, तो दे सब्जेक्ट हो गया, विल एडवाइज जो है ये वर्ब हो गया, मी जो है ये ऑब्जेक्ट हो गया। तो आपका जो पैसिव वॉइस बनेगा वो यहाँ से बनेगा, मी से। मी जब इस तरफ जाएगा तो ये आई में चेंज हो जाएगा, ठीक है, और विल को हम चेंज कर देंगे या तो विल बी में या शैल बी में। विल बी और शैल बी एक ही मीनिंग है उसका। तो केवल इसी सेंटेंस में शैल बी दिया है और थर्ड फॉर्म दी है वर्ब की, तो आपका जो आंसर होगा वो होगा थर्ड, ठीक है। अब यहां पर देखिए करेक्ट स्पेलिंग आपसे पूछी है, स्नगल्ड में डबल जी आता है तो ये गलत हो गई, गिमिकी में डबल एम आता है, बेनिफाइस में बी ई एन ई आता है, तो इसमें पैरागुए की स्पेलिंग सही है, ये एक देश का नाम है, ठीक है।
यहाँ पर ये एक इडियम आपसे पूछा गया है, फ्ली मार्केट। फ्ली मार्केट हम एक ऐसी मार्केट को बोलते हैं जहाँ पर सेकेंड हैंड गुड्स बेची जाती हैं। थर्ड इसमें आपका सही आंसर होगा। फ्लैश एंड ब्लड किसी भी फिजिकल व्यक्ति को जिससे आपका खून का रिश्ता है, ठीक है, आपका भाई है, आपका बहन है, उसको हम बोलते हैं फ्लैश एंड ब्लड। तो फोर्थ इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, ये स्पॉटिंग एरर का क्वेश्चन है, मदर डजेंट हार्डली। देखिए डजेंट नेगेटिव वर्ड है, हार्डली सेमी नेगेटिव वर्ड है। नेगेटिव और सेमी नेगेटिव वर्ड ये साथ में नहीं आते, तो इसमें यही गलती है। इसमें आंसर होगा आपका ए, ठीक है। आगे हम देखते हैं नो वेगर हु कम्स, यहां तक तो ये सेंटेंस सही है। To our doors goes back empty handed, मतलब हमारे दरवाजे पर कोई भी व्यक्ति या कोई भी भिखारी आता है तो वो खाली हाथ नहीं वापस जाता। देखिए यहाँ पर बहुत ही बारीक मिस्टेक है, बहुत ही सटल मिस्टेक है, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को गलत कर देंगे, नो एरर लगा देंगे। देखिए कोई भी भिखारी जो हमारे दरवाजे पर आता है, पर मतलब एट पॉइंट बता रहे हैं, ठीक है। यदि आप यहां पर टू लगाएंगे तो इसका मतलब होगा कि इस पोजीशन से इस पोजीशन की तरफ आना। तो हम यहां पर डायरेक्शन, डायरेक्शन नहीं बता रहे हैं, यहां पर हम पोजीशन बता रहे हैं। टू एक्चुअली डायरेक्शन को इंडिकेट करता है, जैसे I am, I am going to Agra, ठीक है, तो ये डायरेक्शन को इंडिकेट करता है, पोजीशन को नहीं, तो इसलिए यहां पर एट सही होगा, ठीक है। तो बी इसमें आपका सही आंसर आपका होगा। अब देखिए यहां पर एक ये क्वेश्चन पूछा गया है, to lift और haul something heavy with great effort. तो आ, मतलब किसी, किसी भारी चीज को उठाना या सरकाना, तो इसको हम हीव बोल सकते हैं। हीव यहाँ पर सही आंसर होगा। श्रिम्प एक मछली होती है, विम्प एक कायर व्यक्ति को बोलते हैं, रंट एक छोटा सा पिग होता है, पिग यानी सुअर, ठीक है, उसके लिए ये वर्ड यूज होता है। हीव यहां पर सही आंसर होगा आपका, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं अ कंक्लूजन और अग्रीमेंट डन और reached decisively and with authority, मतलब एक ऐसा निष्कर्ष जिसको डेफिनेट तरीके से डिसाइसिवली और अथॉरिटी के साथ उसको बनाया गया है। तो इसका तो सिंपल आंसर है डेफिनेट, डेफिनेटिव, इसको हम बोलेंगे डेफिनेटिव, ठीक है। ये एक डायरेक्ट इनडायरेक्ट का क्वेश्चन है, इसको देखते हैं। The coach said do not move boy, coach order दे रहा है, ठीक है, तो ये इंपेरेटिव सेंटेंस है। इंपेरेटिव सेंटेंस में हम, हम अफर्मेटिव सेंटेंस में हम टू लगाते हैं, निगेटिव में हम नॉट टू लगाते हैं। तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा the coach asked the boy not to move.
ये आपका सही आंसर इसमें हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, करेक्ट स्पेलिंग। करेक्ट स्पेलिंग अगर देखा जाए तो इसमें लिब्रेटो में डबल टी आता है, ठीक है। जेजिएस्ट की स्पेलिंग सही है, जेजिएस्ट मतलब कलरफुल, ठीक है। ये क्रिश्चियन, क्रिश्चियन कम्युनिटी में ये वर्ड यूज होता है, गॉड के जो मिनिस्टर्स थे उनके लिए ये वर्ड यूज होता है। ये एक जैपनीज एयरक्राफ्ट का नाम है केमिकाजी। लिब्रेटो में डबल टी आता है। जेजिएस्ट यहाँ पर आपकी सही स्पेलिंग, जेजी का मतलब होता है कलरफुल। अब देखते हैं इस क्वेश्चन को, we should learn, we should learn our lessons from this history and stay away from, stay away from आ जाएगा यहाँ पर, ये, ये हो जाएगा आपका first. We should learn our lesson from this history and stay away from, ये हो जाएगा सेकंड और ये हो जाएगा आपका थर्ड, यानी P then R then Q, इसमें आपका आंसर होगा फर्स्ट, ठीक है। तो इसमें पूरा, पूरी तरीके से ये लॉजिकल एक्सरसाइज होती है और लॉजिक आपको इसमें अप्लाई करना होता है। यहाँ पर देखते हैं public goods are, public goods मतलब जो, जो गवर्नमेंट का जो सामान होता है सारा, ट्रांसपोर्ट और ये सारे रेलवे स्टेशन, ये सारा। Public goods are, public goods are important as they, as they, देखिए ये, ये फर्स्ट हो जाएगा। Public, public goods are important as का मतलब होता है बिकॉज, बिकॉज दे। अब दे चूंकि सब्जेक्ट है तो यहाँ पर वर्ब ही आ सकती है, वर्ब है इसमें मिटिगेट, ठीक है। तो public goods are important as they mitigate the impact of income poverty and inequality, मतलब पब्लिक गुड्स जो है वो मिटिगेट कर देती है किसके इम्पैक्ट को, पॉवर्टी और इनइक्वलिटी के इम्पैक्ट को कम कर देती है। तो इसमें फर्स्ट हो जाएगा, ये हो जाएगा सेकंड, ये हो जाएगा थर्ड, पी क्यू आर, तो सेकंड इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये आपका एक क्लोज टेस्ट है। The scene will now shift to obtaining, obtaining full lavish comfortable, यहाँ पर तो इनफ ही आ सकता है। इसका मीनिंग मैं आपको बताता हूँ अभी। इंस्ट्रूमेंट ऑफ रेटिफिकेशन एक्चुअली दो कंट्रीज के बीच में एक एग्रीमेंट होता है, दो कंट्रीज के बीच में कोई भी एग्रीमेंट होता है तो that is called instrument of ratification. तो यहाँ पर इनफ वर्ड ही आ सकता है। The scene will now shift to obtaining enough instrument of ratification to bring the agreement into force. मतलब जैसे, जैसे 10 20 50 कंट्रीज हैं और उनके बीच में एक एग्रीमेंट होना है तो उन सभी कंट्रीज को इंस्ट्रूमेंट ऑफ रेटिफिकेशन पर साइन करने पड़ेंगे, ठीक है। तो the scene will now shift to obtaining enough instrument of ratification to bring the agreement into force. मतलब इस एग्रीमेंट को यदि फोर्स में लाना है, यदि अप्लाई करना है तो हमें इनफ इंस्ट्रूमेंट ऑफ रेटिफिकेशन की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। 2020 यहाँ पर फिगर दी है तो यहाँ पर तो या तो बाय आएगा या बिफोर आएगा, तो बाय तो इसमें नहीं दिया है, बिफोर आ जाएगा इसमें।
सेकेंड वाले में बिफोर आ जाएगा, into force before 2020 the first year of its, first year of its implementation, क्योंकि अभी इंस्ट्रूमेंट ऑफ रेटिफिकेशन ये इंप्लीमेंट नहीं हुआ है तो इसलिए हम इसमें बोलेंगे प्रपोज्ड इंप्लीमेंटेशन, क्योंकि प्रपोज्ड वैसे भी एक एडजेक्टिव है और इंप्लीमेंटेशन नाउन है तो इससे पहले एडजेक्टिव ही आएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा <coughs> proposed implementation. The agreement will enter, enter into force with the ratification of, uh, इसमें आ जाएगा आपका एटलीस्ट, मतलब एग्रीमेंट जो है ये तभी अप्लाई होगा जब कम से कम 55 कंट्रीज इस पर साइन करेंगी, ठीक है। तो यहां पर आ जाएगा आपका एटलीस्ट यानी second, 55 countries whose aggregate green house gas emission, इसमें हो जाएगा आपका एमिशंस है, चूंकि ये एमिशंस है, चूंकि ये एमिशंस है तो इसलिए यहां पर ऐसी वर्ब आएगी जिसमें एस नहीं होगा, तो इसमें हो जाएगा कॉन्स्टिट्यूट। मतलब इसमें ऐसी 55 कंट्रीज के साइन चाहिए जिनका जिनका एग्रीगेट ग्रीन हाउस एमिशन जो है वो 55% से कम है, ठीक है, एटलीस्ट 55% ऑफ ग्लोबल एमिशन, ठीक है। तो ये इसका मीनिंग है और इन सभी के लिए इसको करने के लिए रीडिंग बहुत ज़रूरी है। तो ये CHSL का एक पेपर है 2017 का, आई होप आपको ये एक्सप्लेनेशन समझ में आया होगा और इस तरह के PREVIOUS YEAR QUESTIONS ज़्यादा से ज़्यादा मैं आपको आगे भी सॉल्व कर पाऊँ करवाऊँगा। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। कोई भी फीडबैक आप देना चाहते हैं तो इन नंबर्स पर आप दे सकते हैं। इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.